iPhone 11 यूज़र्स, इस video में आपका बहुत ज़्यादा स्वागत है। iOS 17.4.1 का जो नया अपडेट एप्पल ने iPhone 11 या सभी आईफोन्स को इंट्रोड्यूस किया था, वो मैं आज उसका Full Review करने वाला हूँ। सो इस video को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ। आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो, ये जो मेरा iPhone 11 है ना, ये पर्पल कलर वाला वेरिएंट है, सिक्सटी फोर जी बी। आपके iPhone 11 का या कोई सा भी मॉडल आप यूज़ कर रहे हो, कौन सा कलर है, कौन से जी बी वाला वेरिएंट है, do let me in the comment section. So start करते हैं इसके Full Review से। यहाँ पर गाइस आप चेकआउट कर सकते हो, ये इस फ़ोन को एज अ प्राइमरी फ़ोन मैंने अपने यूज़ किया था आने वाले कुछ दिनों में, जो सॉरी जो जो दिन गुजर चुके हैं। सो स्पेशली आपको मैं इसका जो मैंने टेस्ट किया है उसके बारे में बताऊंगा। सो, यहाँ पर गाइस आप चेकआउट कर सकते हो, मेरे iPhone 11 की फेस आईडी काम नहीं करती है। सो फेस आईडी का स्पीड में I don't think so कि कोई फ़र्क आया है या नहीं आया है। सो, अगर आपने इंस्टॉल कर लिया है अपडेट में, अपडेट अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया है, सो फेस आईडी के रिगार्डिंग कोई चेंजेस आए हैं तो ज़रूर बताना। सबसे पहले मैं बात करता हूँ ग्रीन स्क्रीन इशू की। iPhone 11 में कोई ऐसा इशू नहीं है। अगर आप ग्रीन स्क्रीन इशू से परेशान हो या उसको, उसकी, उसके लिए टेंशन ले रहे हो कि अपडेट में, अपडेट करने के बाद में फ़ोन में इशू आएगा या नहीं आएगा, सो फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा कोई इशू नहीं आने वाला आपके फ़ोन में। iPhone 11 सेफ़ है, इसमें डिस्प्ले इशू कोई नहीं आएगा। सेकंड थिंग, अब बात करते हैं कि फ़ोन की बैटरी कैसे परफॉर्म कर रही है। मैंने अपने iPhone 11 की बैटरी को रिप्लेस करवा रखा है, जो कि 88% हेल्थ के ऊपर है अभी। सो जैसे कि मैंने ओरिजिनल एप्पल की बैटरी एप्पल से रिप्लेस नहीं करवाई है, इसीलिए मेरे को इम्पॉर्टेंट बैटरी मैसेज, मैसेज आता है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी बैटरी हेल्थ इसी कारण शो नहीं होती है। लेकिन मैंने Computer में थ्री टूल्स एक सॉफ्टवेयर है उससे चेक की थी, उससे मेरे फ़ोन की बैटरी हेल्थ अपडेट करने से पहले 88% हेल्थ थी और अपडेट करने के बाद में भी 88 है। सो अभी मेरे को बैटरी के रिगार्डिंग लिटरली कोई इशू नहीं आ रहा। इवन हेल्थ में नहीं, हेल्थ की बात नहीं कर रहा, यूजेज में भी कोई इशू नहीं आ रहा। सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप बैटरी को लेकर परेशान थे कि अपडेट करूं या ना करूं, सो इस अपडेट में हो सकता है आपके केस में आपको स्लाइटली इंप्रूव्ड बैटरी बैकअप देखने को मिल जाए। अब बढ़ते हैं नेटवर्क्स की तरफ। सो इस अपडेट में हमें कोई भी नया मॉडम फर्मवेयर देखने को नहीं मिलता था, जिसके कारण आपको इस बार भी जो 17.4 में मॉडम फर्मवेयर में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही थी या प्रॉब्लम्स नहीं आ रही थी, तो इसी अपडेट में भी सेम रहेगा। अगर आपको इशू नहीं था तो इस अपडेट में भी आपको इशू नहीं आएगा और हो सकता है आपको नेटवर्क्स थोड़े बेहतर देखने को मिल जाएं। बाय the way, मेरे को बेसमेंट्स में, इंडोर कंडीशंस में, आउटडोर कंडीशंस में कभी भी नेटवर्क का ड्रॉप देखने को नहीं मिला। कॉल्स वगैरह में वाईफाई ब्लूटूथ फ्लॉलेसली काम कर रहा है। एयर ड्रॉप भी मैंने चेक किया है और वो बड़े आराम से चलता है। अब बात करते हैं कि मेरे केस में स्टोरेज की तंगी चल रही है या नहीं। तो दोस्तों मेरे आईफोन 13 में मेरे को 17 जीबी इस अपडेट के बाद में ऑक्यूपाई हो गई है एज अ सिस्टम डेटा, लेकिन iPhone 11 में ऐसा नहीं है। क्या आपके iPhone 11 में ऐसा है? तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वैसे मेरे आईफोन 13 में ऐसा हो रहा है। सो कंक्लूजन की बात करता हूँ, ऐसी मेरे को कोई बड़ा इशू नहीं आ रहा जो कि मेरे फ़ोन को ख़राब करे। जस्ट मेरे को यूट्यूब के रिगार्डिंग इशू आ रहा है जो कि डार्क मोड में मेरे को टाइटल या डिस्क्रिप्शन सही से शो नहीं करता है। So it just depends upon you कि आप इस इशू के साथ चल सकते हो या नहीं। अगर आपको अपडेट इंस्टॉल करना है तो आप कर सकते हो, अगर आपको आपके पुराने अपडेट में कोई प्रॉब्लम तो देखने को मिल रही हैं। और अगर आपको अपने पुराने अपडेट में कोई इशू नहीं चल रहा सो आप इस अपडेट को इंस्टॉल करके हो सकता है अपने फ़ोन में कोई इशू डाल सकते हो। सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आपको अपने पुराने फ़ोन में अपडेट्स में प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस अपडेट को इंस्टॉल करके देखो, हो सकता है फिक्स हो जाए। अगर नहीं आ रही तो आप अपने पुराने फर्मवेयर के साथ भी स्टक रह सकते हो या इस अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हो। So it just depends upon you. मेरी तरफ से ग्रीन सिग्नल है बिकॉज यूट्यूब का जो बग है ना वो एक छोटा सा बग है, उसके लिए सिर्फ आप अपडेट को पॉज नहीं कर सकते। ये जस्ट डिपेंड करता है कि आपके ऊपर कि आपको अपडेट करना है या नहीं करना है इंस्टॉल। बाय द वे कोई ऐसी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है बैटरी के रिगार्डिंग, नेटवर्क्स के रिगार्डिंग, डिस्प्ले के रिगार्डिंग कोई ऐसा इशू नहीं है। कैमरा परफॉर्मेंस भी सेम है। So thanks for watching, this was the full review for the iPhone 11। I hope guys आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching. इस वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट सेक्शन में बता के जाओ कि आपके फ़ोन का कौन सा कलर है। So this was the video, thanks for watching, thank you so much.